दोस्तो राइगर राजी के स्थापना राजा मदन सिंग दौरा किया गया था मदन सिंग जी मौलिक रूप से महरास्थ जीरा चान्दा के छोटे से गाउं बैरागर से थे राइगर इस्टेट पहले उडिसा के संबलपूर इस्टेट का एक भाग हुआ करता था राजा मदन सिंग जो कि संबलपूर इस्टेट के राजा के एक सामन्त थे संबलपूर इस्टेट से अलग होकर स्वतंत्र राज जिस्थापित कर लिया पहले राइगर एक आलिवासी छेत्र था जो की अभेद घना जंगलो और काटेदार रिक्षों से भरा हुआ था काटेदार रिक्ष जो यहां बहुत आयत पाए जाते हैं जिसे राइवरिक्ष कहा जाता था इसलिए राजा ने इस स्टेट का नाम राइगर रखा अंग्रेजों के दमनकारी और कलाव के प्रती बेरुखी के कारण समाज में निर्थ कला कर स्थान गौन हो जुका था ऐसे संकट और विक्राल इस्थिती में मत्रपरदेश जो अब 36 गड़ है इस छोटे से स्टेट राइगर में एक संगीत का मसिया का जनम हुआ जो सही माइने में निर्थ संगीत साहित के अवतारी पुरुष थे राजा चकरतर सिंग्जी का जनम राइगर रियासत में बहुत धार्मिक और संगीत पार्खी राजा भूद्यो सिंग्जी के यहाँ दूतिय पुत्र के रूप में 19 अगस्त सन 1905 शनिवार को हुआ था राइगर के आठफी राजा श्री भूद्यो सिंग्जी के पुत्र कुवर चकरतर सिंग्जी के जेस्ट प्राता कुवर नट्वर सिंग्जी एवं छोटे प्राता कुवर बलभदर सिंग्जी थे गौडवंशिय महराजा शकरतर सिंग्जी का बचपन से ही नर्थि संगीत में बहुत ही लगाव था इनका जनम गणेश चतुर्थी के पावन दिन में हुआ इसलिए पिता राजा भूद्यो सिंग्जी प्रतिवश गणेश मिला का आयोजन करते थे इनका जनमुद्सो बहुत ही दूमधाम और भवी रूप से मनाया जाता था जो के पहले एक महिनी तक आयोजीत होता था राजा चकरतर सिंग्जी का प्रारंबिक सिक्षा राइगड के ही मोती महल में हुई थी सन 1914 में ठाकुर लक्षमन सिंग के देखरिक में राजा चकरतर सिंग्जी के राइपूर के राजकुमार कॉलेज में दाखिल करवाए गया था तब चकरतर सिंग्जी महज 9 यद 10 वर्स के ही थे राजा चकरतर सिंग्जी होके, फुटबॉल, शुटिंग, टेनिस के अच्छे खिराडी थे राजा चकरतर सिंग्जी जब अपना अध्यान का कारी करी रहे थे तभी उनकी पिता राजा भूद्यो सिंग्जी का दुखत निधन सन 1917 को महज 50 वर्स के अलपायू में ही हो गया थे 22 मार्च 1917 को उनकी जेस्ट पुत्र स्री नटवर सिंग्जी ने राजगत्ती संभाली सन 1923 को प्रसासनिक ट्रेनिंग के लिए राजा चकरतर सिंग्जप्रदेश की छिनवाड़ा में जाना पड़ा कुशलता पुर्वक ट्रेनिंग पून करके राजगर लोट आए मगर सन 1924 को मात्र 33 वर्ष के अलपायू में ही नेटवर सिंग्जी का आकस्मिक मिर्थी हो गए चुकि निसंतान थे वो इसलिए 23 अगस्त 1924 को मात्र 19 वर्षे राजा चकरतर सिंग्जी ने राजगर इस्टिट की राजगत्ती को संभाली राजा चकर्थर सिंग जी को कत्रक निर्थ का बहुत ज्यान था। वो अच्छा तबला वादक वो पकखवज के भी वादक थे। साथ ही टांड़ोर निर्थे में भी महारत हासिल धाउने। राजा चकर्थर सिंग जी के दर्वार में बड़े बड़े कलाकार निर्थियाचारिय रहते थे। राजा सहाब उन से अपने ंजी वेक्तियों अपने लोक कलाकारों को संगीत निर्थ सिंग्छा दिलवाते थे। कर्थक निर्थ में उन्होंने अनूठी प्रोग किये राजा चकर्थर ने कर्थक के मूल सुरूप को सुरुक्षित रखते हुए युगान रूप परिवर्थन किये हैं कहा जाता है कि उस काल में ऐसा कोई महान विख्यात कलाकार साहित्यकार, नर्थक, गायक, संगितकार नहीं था जो की राजा श्री चकर्थर सिंग जी के दर्बार में आतित्य और सम्मान न पाया हो रायगण संगी दरबार की निर्मान में राजा चकर्थर सिंग जी का बहुत बड़ा योगदान था इत्यास में उनका नाम सुर्ण अक्षरों में लिखा जा चुका है महराजा चकर्थर जी के चार स्थम्भ थे पंडित कार्थिक्राम, कल्यान दास, फिर्थुदास पर बर्मानार जी इन सब इस्तंभ ने मिलकर कथक के शेत्र में पूरी देश में रायगण की ख्याती फैलाई राजा चकर्थर सिंग जी के भाषाओ का बहुत ज्यान था हिंदी, उर्धु, संस्क्रित, उडिया, इंगलिश यों 36 गड़ी सब भाषामों ने महरत हासिल थी वे एक अच्छे शायर भी थे उर्धु कावे में फरहत नाम से कई गजले, नजमे, शायरी की उन्होंने जबकि चकर्प्रिया के नाम से हिंदी कावी लिखा करते थे कला संगीत से संबंदित विश्वका सबसे विशाल साहित उन्होंने लिखा जिसका वज़न ही 37 किलो है उनके ग्रन्तों को लिखने का काम श्री चिंतामनी कश्यप जिनको प्यार से चित्रु कहते थे जो सारंगड के थे और शामलाल पुद्दर्न किया करते थे साथियो सन 1939 को अखिल भारतिय संगीत संबिलन में वायसराय लिनलितगो के स्वागत हे दू कारिकर्प रखा गया था उस समय 60 कलाकारों के टीम के साथ इलाबाद में राजा चकसर जी ने खुद अबला पे संगत किया था और कार्तिक कल्यान ने कथक का अदभूत प्रजशन किया था वायसराय ने राजा सहाब को खुश होकर संगीत संब्राट के उपाती से सम्मानित किया था इस प्रकार राजगड में कलाकारों का संडख्षन, संगीत सिक्षा वो कलाकारों का राजगड में आना जाना उचित सम्मान इनाम देने की सिलसिला चलता रहा और राजगड एक संगीत का एक घराना बन गया राजा चकरदर सहाब की द्वारा लिखी गे कुछ ग्रन्तों के नाम बल पुष्पाकर फिर आया वो दिन जिसका इंतिजार हर भारतियों को था दिन था शुकरवा 15 अगस्त 1947 और भारत को आजादी में दे राजादी के महराज चकरदर सिंजी सुबह सुबह लटवर स्कुर के प्रांगण में किरंगा छंडा फहरा कर आजादी का महापर रास्तंत्र के जगां जातंत्र में देनी आजादी के इस दिन के ठीक प्रिपुमिन बाद 7 अक्टुबर 1947 को वो मंगलवा का दिन सारी परिवाद राइगर शहर और उनके असंग के संगीत रसिकों के लिए अमंगल सावित हुआ क्योंकि इसी दिन विदेखास से मात्र वियानिस वर्ष के अलपायों में राजा साहब ने इस आजार भारत को अलविदा कह दिया संगीत जगत के लिए राजा साहब के आउसान का दिन जुर्भागिय पूर्म वो काला दिन था मां वास्थ कर देका देका झाल ए बाल या है निर्ट के अवतार पुरुष राजा चकर्था सिंग जी निर्ट कला साहित्त के लिए और भी बहुत कुछ करना चाहते थे मगर इतने कम समय में उन्होंने जो कुछ किया उसे राइगा शहर ही नहीं बलके संगीत जगत कभी भूल नहीं सकता ये तो विदित है कि राजा साहब ने कई अनमोल ग्रंट बंदिशो काविय परंग की रचना किया मगर ताल बल पुश्पाकरन के कुछ पन्ने ही उन्होंने लिखा था यह ग्रंट पूरा न कर पाने का एक दुख एक मलाल उनके मन में जरूर था उनकी इस शायरी से इस बात का अंदाजा लगाय जा सकता है खक करके सो गए थे साहिन की आसपास अर्मान उठ रहे थे मेरे दिल की आसपास सन 1984 में सांसत क्योर भुशन के माग रशन पर चकरतर ललित केंदर की स्थापना की गई सन 1985 में पहला चकरतर समारो गणिश चतुरती के दिन बादल महल में चकरतर सिंग जी के स्पृती में शुरू की गई थी सन 1987 में इसका नाम चकरतर समारो हुआ मध्यपदी सरकार मात्र दो दिनों की कारिक्रम आयोजित करती थी बाकी आट दिनों का आयोजन इस्थानिय कलाकारो दोरा किया जाता था सन 2000 में जब 36 गण स्थापना हुई जीरा प्रस्थासन द्वारा दस दिनों का कारिक्रम करने का निड़ने लिया गया जो आज परियंत भवी रूप से आयोजित होता है जिसमें देज भर से ख्याती प्राप्ठ कलाकार शिरकत करते हैं शतापदी दर शतापदी बीद्धी जाती है तब जाकर किसी एक शतापदी की कोक से पैदा होता है कोई काल जै सांगीतिक व्यक्तित्व संगित मरमग्य राजा चकर्था सिंग जी ऐसे ही विशिष्ट विलक्षन सांगीतिक व्यक्ति के धनी और कलापार की नरिश्थे उमीद है आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगा अगर अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राब करिए नमस्कार जै चतिसगर जै भारत